Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ अंडा कड़ी की ये शानदार रेसिपी। यह बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाती है, वो भी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ। अगर आप मेरी स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो तो आइए बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। अंडा करी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले लिए हैं दो उबले हुए अंडे। इसके मैंने छिलके भी उतार लिए हैं। अब सबसे पहले हम इन्हें इस तरह से सेंटर से खड़े कट करेंगे दो हिस्सों में। आप चाहें तो इन्हें आड़ा भी कट कर सकते हैं। ये मैंने अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इन्हें खड़ा कट किया है। ये दिखने में सुंदर लगेंगे इससे। दो अंडों के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं चार मीडियम साइज़ के प्याज। इनको मैंने बिल्कुल बारीक कट कर लिया है। आप जितना बारीक हो सके उतना कट कर लें। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिए हैं कुछ कड़े मसाले, एक dalchini ka tukda, थोड़ा सा jeera, एक tejpan ka patta. ये भी एक तरह का एक खड़ा मसाला ही है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, ये कंपलसरी नहीं है। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। हम ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे ये सारे खड़े मसाले। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये बारीक कटी हुई प्याज। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हमें लगभग पाँच मिनट तक पकाना है, हल्का सा जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए, इनका कलर सुनहरा ना हो जाए तब तक। ये देखिए, पाँच मिनट बाद आप देखेंगे कि हमारे प्याज पहले से काफ़ी सॉफ्ट हो चुके हैं और इनका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे सूखे मसाले। सूखे मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है आधा चम्मच नमक, एक चम्मच सूखा धनिया पाउडर, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक तिहाई चम्मच काली मिर्च पाउडर। काली मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। लेकिन हम लोग थोड़ा फीका खाते हैं इसलिए। इसके अलावा आपको कोई भी एक्स्ट्रा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। ये वैसे भी बहुत ही अच्छी लगेगी, बहुत ज़्यादा मसाले इसके अंदर अच्छे नहीं लगते हैं। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये आधा कप के करीब पानी, जिससे कि हमारे मसाले जो है प्याज के साथ अच्छे से पक जाए। अब हम कढ़ाई का ढक्कन लगाकर इसे दो से तीन मिनट पकाएँगे, जब तक कि हमारा ऑयल मसालों से सेपरेट ना हो जाए। ये देखिए, तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका ढक्कन हटाकर चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारा ऑयल जो है मसालों से सेपरेट हो चुका है। इसका मतलब ये है कि हमारा मसाला जो है वह पककर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये एक गिलास पानी।
हम इसमें और ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हम यहाँ पर सिर्फ दो अंडे के ही अंडा कड़ी बना रहे हैं। ये एक प्लेट अंडा कड़ी के लिए इनफ है। अब वापस हम इसका ढक्कन लगाकर पाँच से सात मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारा पानी जो है पहले से काफ़ी हद तक टूट चुका है। अब हम इस स्टेज पर इसमें डाल देंगे ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये बॉइल्ड अंडे, जिससे कि हमने दो हिस्सों में कट करके रखा हुआ था। हमें बहुत ही आहिस्ता से, बहुत ही हल्के हाथ से इन्हें रखना है, वरना ये बिखर जाएंगे। अब हम थोड़ा-थोड़ा सा मसाला लेकर इन सारे अंडों के ऊपर डाल देंगे ताकि हमारा मसाला जो है हमारे अंडों के साथ अच्छे से कोट हो जाए। ये देखिए, ये सारा पानी और ग्रेवी, सारा मसाला अंडों के अंदर जाना चाहिए। अब हम कढ़ाई का ढक्कन लगाकर इसे दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। ध्यान रखिएगा, आपको इस स्टेज पर गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखना है। दो से तीन मिनट बाद आप देखेंगे कि हमारी अंडा करी जो है वो बनकर बिल्कुल रेडी है। हमारा सारा ऑयल सरफेस पर दिखाई दे रहा है। अब हम एक बार इसे हल्के हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हमारी अंडा करी खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब आप इसे सर्व कर सकते हैं। आपको मेरी ये बहुत ही सिंपल अंडा करी की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये बनाने में बहुत ही सिंपल है बट खाने में यह बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपको मेरी अदर रेसिपीज़ की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.